स्वागत है आपका मेरे इस चैनल मॉडलिंग हाउस में और मैं आज आया हूँ सेक्टर एट ओपिसर कोलोनी तो मैं आज आपको दिखाऊंगा यहां का इंटरियर वर्क तो मैं आपको आज इंटरियर वर्क दिखाऊंगा जिसमें आपको दिखेगा फॉल सिलिंग, वाल इन जिया है छोटा सा लाइट के लिए और अब मैं आपको दिखा रहा हूँ यहां का लिविंग स्पेस है यह लिविंग स्पेस है ज्यादा डार्क कलर ना करते हुए हम लोगों ने श्रीफ वाइट कलर और डार्क कलर का बोर्डर दिया हुआ है अगर इधर आप लुक करोगे तो यह आपका 3D वाल पेपर है कापी सुन्दर वाल पेपर हम लोगों ने इस वाल पे दिया है यह जो पाइनल लाइट देख रहे हैं हम लोगों ने 3D वान डाला है अभी मैं आपको कलर चेंज करके दिखाऊंगा जैसा अभी यह कुल लाइट जल रहा है तो अभी वार्म जलेगा यह आपका हो गिया वार्म लाइट और इससे पहले जो जल रहा था वो कुल था तो यह लाइट है आपका सिसका का 3-1 जिसमें आप 3 तरह का लाइट जला सकते हो अभी ही आपका कुल लाइट जल रहा है यह हो गिया कुल को आप दिखाता हूँ यहां का टीवी यूनिट तो यह आप देख सकते हो यहां पे टीवी यूनिट है जो वाइट माइका के साथ और ग्रिन पलाई में बना हुआ टीवी यूनिट है तोड़ा मैं आपको सामने करके दिखाता हूँ साइट से हम लोगों ने इसमें कोबलाइट दिया हूआ है बुलू कलर है और इसका हैंडिल आप देखोगे तो आपको गॉल्डेन कलर का हैंडिल भी लेगा चलिए तो मैं आपको दिखाता हूँ यहां का बेडरूम चलिए बेडरूम की और यह हम लोगों का बेडरूम का फॉल्सिलिंग है सारा टूल यह फॉल्सिलिंग है और सौबर कलर है इसमें कि आप देख सकते हूं यहां पर बहुत ही सुन्दर वाल पेपर हम लोगों ने पेस्ट किया है कि आप देख सकते हैं यहां साइट पर एक मीरर वर्क है आप देख सकते हो मीरर तो चलिए अब चलते हैं आगे की और बेडरूम और दिखाता हूं एक बेडरूम हम लोग का यह है जिसमें आप वाल पेपर देख सकते हो वो सुन्दर सा डिजाइन है वाल पेपर का थीरीडी में पीबी सी वाल पेपर है वासे भूल है आप इसे गंदा होने पर आप भींगा हुआ कपड़ा से पोच सकते हों पिर्मियम कॉलिटी का वाल पेपर है वाल के सामने से उन लोगों ने इसमें एक स्टोरेज दिया हुआ है सलाइडिंग स्टोरेज है आप इससे सलाइड कर सकते हो चली आप चलते हैं मास्टर बेडरूम की और यह हम लोग का है मास्टर बेडरूम और यहां पर जो सिलिंग है स्क्वाइर डिजाइन है और टू लियर सिलिंग है सारा में और आप देख सकते हो यहां का फॉल सिलिंग और वाल पेपर आप देख सकते हो तो चलिए अब मैं मिलाता हूँ हमारे कलाइन से सोनु भैया से तो उनसे रूप रूप कराता हूँ और उनसे पुछते हैं कि हम लोग का वर्क कैसा लगा? तो स्वागत है आपका मेरे चैनल मॉडलिंग हाउस में तो मैं जानना चाहूँगा कि हम लोग का वर्क ऐसा लगा? तो पहले तो मैं सुरू करूँगा कि जब हम लोग सोचे कि अब हमें घर का इंटीर वर्क कराना है तो हमारे नजीग जो भी मार्केट है बोकारों के हैं हम लोग तो हम लोग चाह्स में गए तो हम अनलाइन वेब साइट के थूरू इनके साइट के बारे में पता चला मॉडुलिंग हाउस फिर हमने बाके जगा भी रेट पता किये और वर्क व्य वी पे पता किया हमने तो जो भी हमें रागा तो फिर फिर इन पर ट्रश्ट किया फिर क्वालिटी एस वेल एस दा मनी मतलब जो भी इन्होंने कहा कि जैसा डिलिवरी होगा या कहीं भी कोई चीज कम है तो यह नहीं कि मतलब नहीं यह वैसे नहीं हो सकता है बीच में भी अगर आपका कुछ दिमांड है कि इसको थोड़ा इंप्रोवाइस करना चाहते हैं तो यह सुष उटसर लिप इसके लिए यह लिए इसके लिए वे पी किरह समय मोगतर कुछ आप जब भी मन की एर आप call selling कराना चाहते हैं यह उसके बाद कि मने वाल्ड़ पेपर कावी काम इनहोंने किया हम आने को बोला कि हमें वालपेपर लगाना है तो फिर लग ने हम ने शू बोला कि हमारे पास दिजाइनर पर फिर भी हमने चार्स के मार्केट में पूरा सर्च किया पर जो इनके पास जो डिजाइन्स थे वाल पेपर के वह जन्यून थे और अलग हटके मतलब वह नहीं है जो सब लोग लगा रहे हैं तो मतलब आपको वेराइटी भी मिलेगा प्लस इनके अंतर जो भी काम कर रहे हैं जैसे कि बिट्टु वेया हुए या फिर बाद में जीनों ने वाल पेपर का भी काम किया उनका भी नीचर बहुत अच्छा है मतलब टाइमली आ जाना अगर कुछ कह भी रहे हैं या मेरे पापा कह रहे हैं कि ऐसे होना चाहिए नहीं होना हमने बोला भी कि आप जबिंहोंने पूरा वाक किया तो अपार की गोर्डिक कर रहे हैं और इनन्यू के थुरू हम्ने आप इन्यों नहीं हमें contact दीया पेंटिंग के लिए भी तो पेंटिंग का बादल बहिया है इन्होंने किया है उन्होंने डिलक्स का डामन loves पेंट किया तो वो भी बहुत अच्छा काम की हैं और प्लस में है कि टाइम डिलीवरी ऐसा नहीं है कि आपको लेट होगा काम मिलेगा जो उन्होंने टाइम बाउंड बोला है और वैसे होगा और पैसे के लेके कोई जिग जिग नहीं है कि बस वो है कि हाँ आपको मतलब 25 परसेंट ये 30 पहले पेमेंट करना पर जैसे जैसे काम होम गो वैसे वैसे बोलते हैं मैट्रयल में जो वी डिल हुआ था जो मैट्रियल जो बात होई तिया आप से कि इस बरांड का मेट्रियल होगा जिस पार सो बाप रेल मिला क्योंकि हमने देखा भी कि जो एन्होंने बोला जिबसं मार्ध को प्ल Minnie's police अ Cr Austral को होगा इन्होंने बोला था डिसा का लगाएंगे या जीबसम स्कूरू भी होगा या फास्टनर जो आपको बेफिकित हो कि मॉडलिंग हाउस से काम करवाईए आपको जन्यून काम मिलेगा चलिए इतने तारिफ के लिए बहुत-बहुत सुक्रिया और आगे भी आपके साथ काम होगा जब भी आप नया फ्लेट बनाए कैवी बनाए तो हमें याद करें और सबसे पहले तो मैं आपको ठैंक्स कहूंगा कि आपने मॉडलिंग हाउस को चुना क्योंकि वर्कर तो काफी सारे हैं बुकारो में और बहुत सारी कंपणिया है जो इंटिरियर वर्क करती है तो आपने बोकारो में मोडलिंग हाुस को चुना इसके लिए हम आपपो ठेंक्स कहना चाहेंगे और बविश में जब भी कोई भी काम पड़े कोई भी सर्विस का हो तो आप बेच चैक कॉल कर सकते हमें की अपिघuckle करेंगे हमें जर्व को पबस्त करना हो अभी तो यह जारकंट में कर रहे हैं पूरा तो विला इन्होंनthinking कि अब कारों के बाहर होगा यह सर्विस प्रवाइट करेंगे पर आप बेजिजिक कराशकते हैं हमें भी first time करवाया है काम मतलब हमें भी पहले नहीं पता था कि मतलब कुछ नहीं हमें तो हमने search किया फिर इनका mainly काम दिखा इनोंने अपना पहले का काम दिखाया काम की जानकारी कैसी है तो उसी पर हमने trust किया और result आप लोग के सामने है तो guys जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हम लोग का work और अगर आप channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर दे और video को like कर दे अगर आप भी interior work कराना चाहते हैं तो आप हमें call कर सकते हैं हमारा number है 95407595 आप हमारे website पे भी विजिट कर सकते हो website है www.modelinghouse.com या आप हमें office में भी आके विजिट कर सकते हो हमारा address है डॉक्टर आरें सर्मा बिल्डिंग चेक पोस्ट चार्ज बोकारो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल रखे सुरच्छित रहे जै हें जै जारकंड